बालो की लूट हो रही है जितनी भी जारखन का जो बॉर्डरिंग जिला है वहां जाकर के देख लिजे बालो हाईवा पर ट्रक पर वियार के और जा रहा है बंगाल के और जा रहा है सब जगा आप देख लिजे हमें तो कभी वहां से बालो की उठाव नहीं होता था जहां मेरा घर है जहां मेरा छेत रहे सकरी नदी में वहां से भी बालो की उठाव और पकड़ा और एक दिन ठाना मेरा रहा है और फिर चोड़ दिया और हाईवे वहां से सब यहार के और चला गया तो राज के मुकमंत्री कहते हैं हमारे खजाना खाली है कैसे काम होगा तो खजाना तो भरने नहीं दे रहा है जिस पैसे से जो टेक्स से पैसे आते है वो तो सब इनलीगल यहां से बाहर जा रहा है अपने खजाना बढ़ रहा है लेकिन राजसरकार का जो ट्रेजरी है वो खाली पड़ा होगा मजाल किसी दरोगा कि हिम्मत होगी थाना से कोई गारी छोड़ देंगे मजाल किसी कोई DTO की होगी DC की होगी कि अगर बालू और यहां से पार हो जाएगा यहां तो एक ट्रेक्टर बालू अपने घर बनाने के लिए लोग ले जाते हैं तो उसको तो पकड़ करके केस कर देती है और यहां तो बड़े-बड़े हाइवा से जा रहा है बाहर जा रहा है आप दूमका होगे रहमें आप देख लिजे कई एक दिनों हमने सोसल मीडिया में लोगों ने डाला हमने भी उसको अपना फेस्बुक में डाला ट्रक के ट्रक पथल जा रहा है और किस प्रकार से जा रहा है वो सब बता रहा है कहां किस थाना को कितना पैसा देना पड़ता है डिटियों को कितना देना पड़ता है दो नंबर का चलान बनाता है वहां कितना पैसा देना पड़ता है अब बताओ इतनी ओपेन लोग बता रह रहा है इसका आर्थ यही है सिधा सिधा कि यह जो पैसे का हिस्सा है तो निस्षित रूप से आधा हिस्सा तो क्या कहते हैं सी एम के परिवार कहा जा रहा होगा तभी इतना कोई आफसर दो साहस कर रहे है तभी इतना माफिया लूटे रहें लोग दो साहस करे गर नहीं तो करी नहीं सकता है, सवाल नहीं पैदा हो से